हाल दोस्तों मैं डॉक्टर विनोच चानवानी आप सबी लोगों का आपकी अपनी पेड बैच डॉक्टर विनोच चानवानी में सोगत करता हूं दोस्तों यहाँ पे हम लोग सीखते हैं NKUGC NET पेपर वन और पेपर टू की पूरी तयारी अगर हम बात करेंगे तो हमारा जो पेपर वन है उसमें टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च एप्टीट्यूड, हायर एडूकेशन कम्प्लीट हो चुका है और लॉजिकल लीजिनिंग के कुछ पार्ट्स भी कम्प्लीट हो चुके हैं और आज हम लोग एक नया सेशन स्टार्ट करने वाले हैं, that is what communication लेकिन आगे बारने से पहले दोस्तों बता दूँ कि जब ये लेसन कम्प्लीट हो जाएंगे तो आपको पूरा रिकॉर्डिंग जो है वो कहां मिलेगा तो आपको ये पूरा का पूरा रिकॉर्डिंग जो है वो आपको मिलेगा एप में आप क्या करेंगे डाउनलोड करेंगे एप डॉक्टर विनो चानवानी Google Play Store से और सर्च करेंगे डॉक्टर विनो चानवानी सब सर्च करेंगे तो आटोमेटिकली आ जाएगा उसको डाउनलोड करिए और साथ ही साथ हमारे लाइब सेशन्स भी जो हैं वो रहते हैं आपे YouTube पे Dr. विनो चानवानी सब जगे Dr. विनो चानवानी है तिक के Dr. विनो चानवानी मैं नहीं हूं मैंने बहुत बार का आए कि Dr. विनो चानवानी एग ब्रेन्ड है जो यह particular NDA UGC NET की पढ़ाए करवाती है ठीक है दिन टेलिगरम चनल है डॉक्टर विनो चानवानी आप टेलिगरम चनल को भी जोईंग कर सकते हो आई दिन नोट्स वगरे मैं अपलोड करते रहता हूँ और दोस्तों अगर मैं बात करूँ आपको कोई डाउट है तो यह हमारा वाटसप नंबर है आप बिलकुल कम्यूनिकेशन क्या होता है जो भी आपको आईडिया है बताईए वाट डियू मीन बाई कम्यूनिकेशन क्या होता है कम्यूनिकेशन एक बार वापस से बोलिए ओके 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 गुड नव अगर मैं कम्यूनिकेशन की बात करूँ तो हमको बता है हमारा डेली पूरगा पूरा डाइम कम्यूनिकेशन में जाता है चाहे वो ओरल कम्यूनिकेशन हो चाहे वो रिटिन कम्यूनिकेशन हो या फिर अगर हम बात करेंगे चाहे वो gesture communication हो, symbolic communication हो, कोई भी प्रकार का communication हो, हमारा पूरा time जो है वो communication में ही जाता है, ठीक है? तो चलिए देखते हैं कि क्या है communication, जैसे मैंने बताया है, यह देखिया आप इस particular slide को देखिए, यहाँ पे लरकी कुछ lecture बता रही है online, यहाँ पे आप देख सकते हो, teacher बोल सकते हैं, यह एक प्रकार की teacher है, जो जैसे हम लोग यहाँ पे live sessions जो है, हमारा record हो रहा है, live sessions हो रहा है, तो but natural है, कि हमारा पूरा time जो है, वो communication में जाता है, अगर मैं data को देखूं, तो हमारा 80% time, approximately oral communication में जाता है, around 80% time, याने आप imagine कर सकते हो, कि हमारा कितना time जो है, वो communication में जाता है, so that is what, हम लोग देखेंगे, तो हमारा बहुत सारा समय communication में जाता है, ठीक है, तो चलिए, क्या बोल रहा है, introduction of communication, now सबसे पहले अगर हम बात करेंगे, तो मैं आपको बता दूँ कि, 2019 में हमारा ये जो course है, वो पूरा का पूरा revised हो चुका है, तो but natural है, हमारा जो communication का syllabus है, वो अभी एकदम revised है, तो ये बात को एकदम ध्यान में रखिएगा, now communication की बात करेंगे, क्या बोल रहा है, the word communicate, या communication, comes from the Latin word communist, or communicator, which means to import, to share, or to make common, it is also the source of English word common, which means the opinion of the someone, अभी, अगर मुझे कोई भी communication करना है, याने मुझे कोई भी चीज़ चाहिए, तो natural है, मैं उसके लिए क्या करूँगा, communication करूँगा, कि बिना communication के कोई बात होगी ही नहीं, जैसे आप लोग यहां पर live हो, आप लोग मेरा lesson सुन रहे हो, आपको अगर कोई भी बात जाहिर करनी है, आपको communicate करना पड़ेगा, आपको अपने आपको unmute करके बताना पड़ेगा, कि सर ऐसा ऐसा problem है, यह समझ में आ रहा है, यह नहीं आ रहा है, एक चोटा सा example लेंगे, और उसके बाद हम importance of communication समझेंगी, कि क्या communication है, मन लीजिए, एक मेरा friend है, अजे, या suppose एक हमारा student है, अजे, वो medical shop पे गया, और उसको पेट में दर्द था, लेकिन वो कोई भी चीज, मनलब को भी medicine मांग नहीं रहा था, तो अभी point है, क्या medical वाला कोई भी चीज प्रोवाइड करेगा, क्या जवाब है नहीं, क्यों नहीं देगा, क्योंकि आप communicate नहीं करोगे, तो आपको कोई भी चीज कैसे provide होगी, तो that is what a communication, अभी अगर हम दूसरा definition देखेंगे, तो चलिए, दूसरा definition क्या कह रहा है, तो चलिए, दूसरा definition देखते हैं, तो क्या कह रहा है definition, यहाँ पे देखेंगे, Sydney, J. Harris क्या कह रहे हैं, the word, two words, information and communication, यहाँ पी क्या बोल रहा है, words, information and communication, और often used interchangeably, यानि कि synonymously, दो words हैं, देखिए, information और communication जो है, वो हमेशा बहुत सारे लोग interchangeably use करते हैं, but that is different case, अगर हम information की बात करेंगे, तो information अलग है और communication अलग है, क्या फरक है information और communication में, कोई बताएगा आप में से, what is difference between communication and information, yes, information क्या है और communication क्या है, मन लीजिए, मैं कोई भी particular research कर रहा हूँ, तो मैंने अलग-अलग लोगों से data लिया, ये मेरे लिए क्या है, information, और यही information मैं interested parties को बता रहा हूँ, that is what communication, तो information एक अलग चीज है और communication एक अलग चीज है, ठीक है, but they are significantly quite different things, information is given out, communication is getting through, Webster dictionary क्या कह रही है, sending, giving or exchanging information and ideas which is often expressed non-verbally and verbally, तो अगर हम जितना भी हमने अभी तक किया है, तो what is communication, communication simple means, exchange of thoughts, feeling, ideas, emotion, now tell me one thing, whether individually can do the communication or we need two persons in a process of communication, what is my question, whether individual person can do the communication, क्या individual person communication कर सकता है, yes, whatever, वापसे बोलिये विजये, कर सकता है, नहीं, ऐसा नहीं है, कर सकता है, उसको कहते हैं, इंट्रा क्म्यूनिकेशन, उसको क्या कहते हैं, इंट्रा क्म्यूनिकेशन, वो खोदी sender होगा, खोदी receiver होगा, बट अगर हम लोग intercommunication की बात करेंगे, तो intercommunication, we need two different people, that is what, one is sender, another is receiver, as you said, जरूरी नहीं की बात क्म्यूनिकेशन के लिए दो लोग चाहिए, बलागी, इंट्रा की बात क्म्यूनिकेशन की बात क्म्यूनिकेशन के लिए दो लोग चाहिए, So I hope you understand what do you mean by intra and intercommunication. Now, whatever we have discussed over here, on the basis of that, we have to see various features of communication, what are the various characteristics of communication. Communication is essentially a two-way process. Two-way process ka मकलब है, एक बंदा बोलेगा, दूसरा बंदा सुनेगा, यानि कि यहाँ पे two-way process है, यानि जैसे विजये ने कहा, एक कौन होगा, sender, और दूसरा कौन होगा, receiver. So that is what, it is essentially a two-way process. Number two, the basic purpose of communication के लिए, mutual understanding. क्या आप किसी राह चलते से कभी कोई भी बात करोगे क्या, या आपको किसी से जगड़ा करना हो, तो आपका mood हो रहा है, तो किसको भी कान के निजे बजाओगे, बो चल भाई, ठीक है मेरा दिल हो रहा है, तुमारे से जगड़ा करने का, क्या आप ऐसी किसी के से जगड़ा करोगे, किसके साथ ऐसी बात करोगे, क्या नहीं जब आपको जरूरत होगी जब आपको किसी काम की जरूरत होगी देन ओली यूनीट वाट यूनीट communication सो यहां पर क्या बोल रहा है कि communication के लिए क्या है main point mutual understand communication is a goal oriented process goal oriented यहने aim होगा बिना aim के communication नहीं हो सकता है यहां पर cdc बात है अगर आप communication करना चाहते हो तो आपका कोई न कोई aim होगा जैसे कि मान लीजिए मैं किसी दुकान में गया मैंने कोई चीज़ पर्चेस की तो मेरा aim था चीज़ें पर्चेस करना मैंने दुकानदार को बोला भाया यह चीज़ दो that is what my goal is what I have to buy something from the shop same way आपको lecture attain करना है आप live lecture में बैटे हो आपका goal है कि communication का पहला lecture उसको समझें यह आपका goal है so that is what communication is nothing but a goal oriented process communication is interdisciplinary science now before understanding interdisciplinary better we have to understand what do you mean by science the word science is derived from the latin word scientitia which means the generalized body of knowledge whenever we are doing physics we are doing chemistry we are doing biology we are doing science basically science is divided into many different types but all sciences are divided into two parts one is physical or natural science another is social science physical or natural science like we have done in the 8th 9th 10th and like 11 12th science physics chemistry and biology microbiology whereas social science the science which is dealing with the human beings so यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं यह क्या बोल रहा है interdisciplinary science देखिए हर एक जगे पे हर एक आती है कि कहां पे क्या बात करनी चाहिए और कैसे बात करनी चाहिए यह समझ में नहीं आता है हमको so that is what we need a proper way of communication so it is an interdisciplinary science what is interdisciplinary याने every field हर एक फिल्ड में हमको जो है communication की अवशकता पड़ती है communication involves sender and receiver of information cdc बात है अगर हम process of communication को simple way में देखेंगे तो पहला होता है sender ठीक है sender क्या करता है message बनाता है message बैचता है message किसको बैचता है receiver को receiver message को क्या करता है receive करता है और फिर यह sender को क्या देता है feedback so this is a simple process when we will move ahead हम लोग पूरा का पूरा detail में सीखेंगे पूरा का पूरा process of communication लेकिन यह एकदम simple point है कि communication क्या है it is a it involves two different people that is sender and receiver then communication is a continuous process ऐसा नहीं है कि communication खाली हम लोग जो है वो जाकते हुए भी करते हैं सोते हुए भी हम लोग communication करते हैं कैसे no doubt सोते हुए हमारा जो conscious mind है वो तो सो जाता है लेगिन subconscious mind हमको जगा के रहता है और सपने के तोर पे हम लोग अलग अलग जो सपने देखते हैं वो हमारा क्या है again communication है जो दिन बर हम सोचते हैं वही रात को हमको सपने में आते हैं और that is what हमारा वो communication का part है so that is what it is a continuous process communication में भी formal और informal अभी जैसे मैं यहां पे lecture ले रहा हूं हमारा हमारे बीच में कौन सा relationship है formal communication का relationship है लेकिन जो दोस्त हैं जो friends हैं जो relatives हैं क्या वो आपस में formal में बात करेंगे वो तु तरह किसे बात करेंगे क्यों तु तरह किसे किए वो लोग informal वो लोग दोस्त हैं अगर एक manager है यानि एक superior एक subordinate है चलिए वो formal way of communication follow करेंगे लेकिन जो लोग दोस्त हैं जो लोग friends हैं वो कभी भी formal communication follow तो sorry नहीं करेंगे वो लोग हमेशा क्या करेंगे informal way of communication तो यह हमारे अलगलब feature से एक बार फड़बट से revision करते हैं essentially a two-way process communication creates mutual understanding it is what goal oriented interdisciplinary science sender and receiver continuous process formal and informal तो बटाईए यहां तक किसकोई doubt बगेर आपको what is communication what are the various features of communication में कोई भी doubt अभी तक आपको फड़बट बताएंगे चले बहुत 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 नो nature of communication nature बोलेंगे importance बोलेंगे so what is the importance of communication what is the nature of communication let us see now two or more persons यह बात तो एकदम clear है जब हम communication करेंगे तो आला कि मैंने आपको intra communication की बात की लेकिन आप रस्ते बे अगर intra communication करेंगे रस्ते बे बात करते जाएंगे अपने आपसे तो लोग आपको क्या समझेंगे लोगों को लगेगा यह पागल आदमी इसमें कोई डाउट नहीं है तो that is what यह बात याद रखनी है कि two or more persons communication involves at least two or more persons sender and receiver who send the message and who receive the message two-way process it is a two-way process हमने देखा sender क्या करता है message same करता है और receiver क्या करता है message को receive करता है और बाद में उसको क्या करता है reply करता है feedback करता है simple सी बात है एक चोटा सा example लेते हैं अभी मैं lecture deliver कर रहा हूं तो मैं कौन हूं sender आप इस lecture के receiver हैं तो but natural है जब ये lecture पूरा हो जाएगा आप बली मेरे सामने नहीं बोलेंगे लेकिन पीट पीछे बोलेंगे कि ये sir का lecture क्या थो समझ में ही नहीं आया ये आपका क्या है feedback और अगर आपको समझ में आया तो आप बोलेंगे ठीक है भाई समझ में आया लेकिन और अच्छा improve करना चाहिए या हमको थोड़ा अच्छा सा समझ में है तो whatever will be your reply is your what feedback तो cdc बात है it is a two-way process two-way process का मतलब मैंने क्या बताया sender message send करेगा receiver message को receive करेगा और बाद में receiver sender को क्या करेगा feedback दे देगा communication is information between two or more persons who continuous feedback simple ये बात तो clear है कि अगर एक बंदा जो है share करेगा message दूसरे बंदे को यानि जो दूसरा बंदा है उसको receive करेगा और but natural ये बात मैंने बताई कि receiver क्या करेगा sender को क्या बेजेगा feedback बेजेगा चलिए एक चोटा सा example हम लोग देखते हैं और हम लोग इस तरीके से देखेंगे कि feedback कैसे होगा अब इमान लीजिए समझो मैंने आपको बोला है कि चलो भाई हम लोग एक काम करते हैं हम लोग एक research करते हैं हम लोग एक क्या करते हैं research करते हैं क्या research करते हैं कि यह जो coronavirus है याने की जो हमारी pandemic situation में हम लोगों ने जो vaccine लगवाए हैं अलग-अलग company के vaccine हैं हमको यह देखना है कि यह vaccine कितने कारगर हैं क्या यह vaccine successful है या vaccine successful नहीं है क्या है हमको यह देखना है पूरा का पूरा that is what यहां पे हम लोग देखेंगे कि जो pandemic situation में हमने यह research किया है इसका क्या फाइदा हो रहा है ठीक है यानि कि जो यह vaccine लिया है तो मैंने आपको बोला चलिए भाई आप एक काम करिए आप अलग-अलग लोगों से data collect करिए आप लोगों ने data collect किया तो आप मुझे क्या करोगे इसका क्या दोगे feedback आप यह reply करोगे कि यह जो particular जो particular क्या है vaccine वो कितनी उसकी कितनी efficacy है वो कितना कारगर है कितने फाइदे वाला है that is what we can say यह एक प्रकार का two way process है जहाँ पे कौन है sender और कौन है receiver और क्या होगा message और एक चीज़ important है feedback ठीक है यह तो है इन चारों को छोड़के भी एक चीज़ बहुत important है कौन बताएगा एक point जो मैं बार-बार लिख नहीं रहा हूं लेकिन वो बहुत important है क्या है वो important point यानि वो भी element of communication है sender, receiver, feedback, message बोलिए very very good एकदम right channel क्योंकि अगर channel बरोबर नहीं होगा तो क्या होगा अगर मन लो जैसे यहाँ पे मेरा lecture चल रहा है और यहाँ पे recording भी हो रहा है तो यह recording में कल एप में डाल दूँगा यहाँ रात को डाल दूँगा तो point है अगर मन लो जैसे बीच में आपने देखा कि थोड़ा सा mistake हो गया आपने अपने system पुरा reboot करके on किया तो communication का यह channel का क्या हुआ बहुत बड़ा mistake हो गया बहुत बड़ा funda हो गया बहुत बड़ा problem हो गया जिसकी वज़े से हमारा communication जो है वो stop हो गया so that is what channel is also very very important element ठीक है message message included facts ideas opinion information or emotions are transmitted to the receiver simple सी बात है कि message क्या है message में क्या क्या include करेंगे message में हम लोगे include करेंगे facts ideas opinion information और emotions are transmitted जितनी भी information है या facts है या figure से वह हम क्या करेंगे transmit करेंगे यानि सेंडर क्या करेगा transmit करेगा किसको transmit करेगा receiver को अपवर्ट downward और horizontal अभी यहां पे एक बहुत बढ़िया सा example लेते हैं अपवर्ट downward और horizontal communication देखें अगर मैं बात करूं company की हो सकता है आप मेंसे कुछ लोग commerce के हो सकता है कुछ लोग commerce के नहीं हो लेकिन मैं आपको company का पूरा का पूरा structure बताता हूँ जो लोग commerce के हैं मुझे यह बताईए सच्सी बड़ा कौन होता है company में who's the original owner of the company company में original owner कौन होता है shareholder कौन होता है भाई shareholder shareholder के बाद होते हैं board of directors board of directors के बाद होते है HODs departments के हेट्स ठीक है उसके बाद होते हैं supervisors उसके बाद होते हैं workers तो अभी देखिए communication अगर यहां से यहां जा रही है यानि उपर से नीचे आ रही है तो यह कौनसी communication है downward communication downward यानि उपर से नीचे आ रही है उपर से नीचे आ रही है और अगर worker से यहां जाएगी तो यह क्या हो जाएगा upward communication तो एक होगा downward एक होगा upward पहले बता ही है downward report समझ में आया क्या है होडी एक नहीं होता है बहुत सारे होते हैं accounts department का होडी sales manager marketing manager ठीक है sales manager marketing manager या अलग-अलग manager जो same line पे है जो same level पे है अगर यह लोग आपस में कोई भी बात का discussion करेंगे तो यह कौनसा हो जाएगा horizontal communication तो communication अलग-अलग प्रकार की हो सकती है oral communication हो सकती है written communication हो सकती है upward communication हो सकती है downward communication हो सकती है horizontal communication हो सकती है और gesture communication हो सकती है what do you mean by gestures what do you mean by gestures येस एक बार वापस वापस से बोली मैडम जेस्चर्स याने non-verbal याने symbolic communication कभी आप अपना head not कर रहे हो yes, no, no नहीं बोलके भी आपने इस तरह के से किया तो ये आपका जेस्चर communication हुआ तो आज के lecture में हमने क्या क्या किया एक बार चोटा सा feedback देख मैं प्रेवीजन देखते हैं कि हमने communication के बारे में किया हमने पूरा पूरा communication क्या होता है किस तरीके का communication है, उसके features क्या है, उसका nature क्या है अभी मैं आपको बता देता हूँ अभी ये जो मैंने app बताया, आप app download करोगे तो आपको पूरा का पूरा sub license, sub notes वगएरे मिलते जाएंगे दूसरा हमारा जो batch है, first batch, first batch किस तरीके का? December की batch का, December की batch का first batch start हो रहा है 15th June से, paper 1 का fees है 4000, paper 2 का fees है 6000 including notes, six days a week होगा, 8.30 होगा, night में, every Sunday होगा, test ठीक है, fees pay करने के दो option है, यहां तो paper 1 का fees है 4000 जैसे मैंने बताया, यहां तो आप bank के through pay करो यहां तो आप google pay के through pay करो, no problem about that और आपके बाद अगर आपको paper 1 के notes चाहिए तो 1500, paper 2 के notes चाहिए तो 1800, last day revision का पूरा PPT चाहिए around 1500 PPT जे only 500, google play download करो, आपको कुछ भी pay करने की जरूरत नी है, सब lectures जो हैं आपको आसानी से आप देख सकते हो, और दूसरी important point यह है, कि आप YouTube channel और Telegram channel Dr. भिनोचानवानी को जरूर subscribe करेंगे, share करेंगे और like जरूर करेंगे, तो चलिए दोस्तों, कल भी हमारा communication ही होगा, normally हमारा Thursday को paper 2 होता है, बट कल हमारा paper 1 ही होगा, तो same time होगा, 8.30, again, और हम लोग join करेंगे, और communication को continue करेंगे, till time, take care, bye bye, good night, शबाख खेर दोस्तों.